मंत्रिमंडल विस्तार के बाद तमाम नए मंत्रियों को विभाग की जिम्मेदारी दी, जिसमें डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी को बेसिक शिक्षा मंत्री का विभाग दिया गया है, जिसके बाद उन्होंने आज विधानसभा सचिवालय में पहुंच के अपने पद को ग्रहण किया और पूजा अर्चना भी की। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सतीश चन्द्र द्विवेदी जी। सर, सबसे पहले आपका R9 TV में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आज आपने काफ़ी पूजा अर्चना करके अपने पद को संभाला है, क्या लगता है कि सर किस तरह से जिम्मेदारी का निर्वहन होगा?
देखिए, एक तो हमारी भारतीय परंपरा में जब भी हम किसी नए काम का शुभारंभ करते हैं तो अपनी परंपरा के अनुसार विधि विधान से अनुष्ठान करते हैं। आज से इस कार्यालय से अपने विभाग का कार्य प्रारंभ कर रहा हूँ और ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि इस दायित्व का निर्वहन पूरी ईमानदारी और निष्ठा से कर सकूँ, बेसिक शिक्षा विभाग को प्रगति के पथ पर आगे ले जा, ले जा सकूँ और उसके माध्यम से उत्तर प्रदेश को एक उत्तम प्रदेश बनाने में अपनी भूमिका का निर्वहन कर सकूँ, यही ईश्वर से प्रार्थना है।
आपको बता दें, डॉक्टर सतीश चन्द्र द्विवेदी अपने काम को लेके बहुत तेज तर्रार माने जाते हैं, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने आते ही बैठकें शुरू कर दी हैं, जिस तरह से उन्होंने विद्यालयों में बच्चों के अच्छे भोजन के लिए एक स्क्वाड का भी गठन किया है, सर क्या कहना है इस पे?
वास्तव में हमारा विभाग एक बहुत बड़ा विभाग है। उत्तर प्रदेश के भविष्य को तय करने वाला विभाग है। एक करोड़ साठ लाख विद्यार्थी हमारे विभाग में हैं, जितनी जनसंख्या दुनिया के कई देशों की नहीं है। छः लाख के लगभग हमारे पास शिक्षक हैं, हमारे पास पौने दो लाख विद्यालय हैं और यह विभाग एक ऐसा विभाग है कि अगर हम इसकी अच्छी व्यवस्था कर ले जाएं, इसमें बच्चों को yogi सरकार जितनी सारी सुविधाएं उपलब्ध करा रही है, उनकी पाठ्य पुस्तकें, उनका बैग, उनके जूते मोजे, उनका स्वेटर, उनका ड्रेस, पीने का पानी, अच्छे भवन, इन सारी चीज़ों को सरकार की मंशा के अनुरूप सारी योजनाएं जिस दिन धरातल पर उतर जाएंगी तो उत्तर प्रदेश की प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे व्यवस्थित शिक्षा व्यवस्था के रूप में तो जानी ही जाएगी। ये उत्तर प्रदेश के विकास का आधार भी बनेगी। इसलिए बिना कोई विश्राम किए आते ही हमने परिश्रम से आ, आ, हमारे पूरे विभाग ने विभिन्न क्षेत्रों में काम शुरू किया है और हम ये बिल्कुल विश्वास है हमको कि हमको सफलता मिलेगी।
डॉक्टर सतीश चन्द्र द्विवेदी जी, R9 TV की बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और दूसरा R9 TV की टीम की तरफ से आपको बेसिक शिक्षा मंत्री बनने पर बहुत बहुत बधाई।
बहुत धन्यवाद।
तो हमारे साथ थे बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश चन्द्र द्विवेदी जी, जिन्होंने आज पूजा अर्चना के साथ अपने पद को ग्रहण किया और जिनका कहना यह है कि मैं खुद एक शिक्षक हूं तो मैं सबका दर्द समझता हूं और मैं जल्द ही शिक्षा को अच्छी गुणवत्ता बनाने का प्रयास करूंगा। संदीप खेर, कैमरा पर्सन प्रियांश के साथ R9TV Lucknow.